एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के तमाशे, चकाचौंध, ग्लैमर, लड़ाई झगड़े, बॉलीवुड से लेकर हॉलीवुड तक, साउथ से लेकर नॉर्थ तक, टीवी से लेकर ओटीटी तक हर बड़ी अपडेट्स के साथ मैं अंकिता धवन हाजिर हूं आज के बुलेटिन में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की नई बड़ी अपडेट्स के साथ। बॉलीवुड स्टार आयुष्मान खुराना की फ़िल्म ड्रीम गर्ल साल 2019 में रिलीज हुई थी और एक बार फिर से Ayushmann Khurrana film Dream Girl 2 लेकर आ रहे हैं और इस बार फ़िल्म में अनन्या पांडे नजर आने वाली है। फ़िल्म का टीजर काफी समय पहले जो है रिलीज हो चुका था, लेकिन अब ड्रीम गर्ल 2 की रिलीज को लेकर एक नई खबर भी सामने आई है। पहले खबर आई थी कि फ़िल्म ड्रीम गर्ल 2 29 जून 2023 को रिलीज होने वाली है। फिर फिल्म मेकर साजिद नाडियाडवाला ने एकता कपूर से फ़िल्म की रिलीज डेट आगे बढ़ाने को लेकर कहा, क्योंकि उनकी फ़िल्म सत्य प्रेम की कथा भी 29 जून 2023 को रिलीज होने वाली है। इसलिए अब लेटेस्ट रिपोर्ट्स के मुताबिक फ़िल्म ड्रीम गर्ल 2 की रिलीज डेट आगे बढ़ गई है और रिपोर्ट्स के मुताबिक आयुष्मान खुराना और अनन्या पांडे की फ़िल्म ड्रीम गर्ल 2 की नई रिलीज डेट 7 जुलाई 2023 है। नजर डालते हैं अगली अपडेट पर। नोरा फतेही अपने शानदार डांस नंबर के लिए जानी जाती है। उन्होंने हाल ही में कतर में हो रहे फीफा वर्ल्ड कप के दौरान हुए एक फैन फेस्ट में परफॉर्मेंस दी थी और इस इवेंट के दौरान उन्होंने सबका दिल जीतते हुए तिरंगा हाथ में लेकर जय हिंद का नारा भी दिया। नोरा ने इंटरनेशनल लेवल के इवेंट में ऐसा करके इंडियंस का सीना गर्व से चौड़ा कर दिया है और उसके इस जेस्चर की काफी तारीफ भी हो रही है। नजर डालते हैं अगली अपडेट पर। बॉलीवुड एक्ट्रेस कृति सैनन और साउथ के सुपरस्टार प्रभास इन दिनों अपने लिंकअप की खबरों को लेकर काफी ज्यादा सुर्खियों में बने हुए हैं। हालाँकि अब कृति ने खुद प्रभास के साथ अपनी शादी और अफेयर की खबरों पर चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट शेयर कर बताया कि इस खबर में कोई सच्चाई ही नहीं है। कृति ने लिखा कि ना ये प्यार है और ना ही पीआर। हमारा भेड़िया यानी कि वरुण धवन रियलिटी शो में कुछ ज्यादा ही वाइल्ड हो गया था और उनकी मजाकिया बातों के बाद कई तरह की अफवाहें फैल रही थी। और इससे पहले कि कुछ पोर्टल मेरी वेडिंग डेट की अनाउंसमेंट करे तो मैं आपकी ये गलतफहमी दूर कर देती हूँ। ये अफवाहें पूरी तरह से गलत है और इसमें कोई भी सच्चाई नहीं है। नजर डालते हैं अगली अपडेट पर। Ajay Devgn starrer Drishyam 2 box office पर अपने गोल्डन पीरियड को एंजॉय कर रही है और फिल्म फ़िल्म ने रिलीज के एक हफ़्ते के अंदर ही डोमेस्टिक बॉक्स ऑफिस पर 100 करोड़ की सॉलिड कमाई कर डाली है। वहीं दूसरे हफ़्ते भी इस मूवी का शानदार कलेक्शन जारी है। ये फ़िल्म इतनी ज्यादा पसंद की जा रही है कि इसके आसपास रिलीज हुई बाकी फिल्मों की चमक भी फीकी पड़ी जा फीकी पड़ चुकी है। और 25 नवंबर को वरुण धवन की फ़िल्म भेड़िया रिलीज़ हुई थी और ये फ़िल्म भी बॉक्स ऑफ़िस पर ठीक ठाक रिस्पॉन्स दे रही है, लेकिन दृश्यम टू के आगे इसकी दहाड़ अब भी धीमी पड़ रही है। हफ़्ते भर में इतनी तेज़ी से कमाई करने वाली दृश्यम टू ने एक और मुकाम हासिल किया है। अजय देवगन की इस फ़िल्म ने उनकी गंगूबाई काठियावाड़ी का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया है। नज़र डालते हैं अगली अपडेट पर। बॉलीवुड एक्टर अभिषेक बच्चन का इंडस्ट्री में 22 साल का करियर पूरा हो चुका है। उन्होंने तमाम फ़िल्मों में काम किया है। अगर उनकी कुछ फ़िल्मों को छोड़ दिया जाए तो लोगों ने उन्हें खास पसंद नहीं किया है। अभिषेक बच्चन हाल ही में वेब सीरीज़ ब्रेड सीज़न थ्री में नज़र आए थे। वहीं साल 2022 में उनकी एक फ़िल्म दसवीं में वो काम करते दिखाई दिए थे। अब खबर आ रही है कि अभिषेक बच्चन के हाथ एक फ़िल्म लगी है और वो फ़िल्म मेकर निखिल आडवाणी के साथ तमिल फ़िल्म केडी के रीमेक में नज़र आएँगे। अभिषेक बच्चन की नई फ़िल्म कॉमेडी ड्रामा होगी और इसे निखिल आडवाणी ने प्रोडक्शन प्रोडक्शन हाउस के बैनर तले बनाया जाएगा और ये फ़िल्म 2023 में 2023 के मिड में रिलीज़ हो सकती है। नज़र डालते हैं अगली अपडेट पर। बिग बॉस 11 फेम अर्शी खान कुछ दिनों पहले अपनी शादी की खबर को लेकर काफ़ी ज़्यादा चर्चा में बनी हुई थी और एक्ट्रेस को लेकर ये सुनने में, सुनने को भी मिल रहा था कि वो जल्द ही मुंबई के बिजनेसमैन के साथ शादी के बंधन में बनने वाली हैं और इस बात की पुष्टि भी एक्ट्रेस ने खुद ही की थी। लेकिन शादी के बंधन में बनने से पहले अर्शी खान ने एक बार फिर से बिग बॉस को हाथ, बिग बॉस में हाथ आजमाने का फैसला किया है। दरअसल एक्ट्रेस एक और, एक बार फिर से बिग बॉस में नज़र आने वाली है। हालाँकि इस बार वो सलमान खान के शो में नहीं, बल्कि बिग बॉस मराठी फोर में कदम रखती हुई दिखाई देगी। नज़र डालते हैं अगली अपडेट पर। पाकिस्तान के फॉर्मर क्रिकेटर शोएब मलिक और इंडिया की स्टार टेनिस प्लेयर सानिया मिर्ज़ा के तलाक की अटकलें तेज हो रही है। कई दिनों से दोनों के बीच तनाव की खबरें आ रही थी और इसी बीच सानिया और शोएब के रिश्ते में कड़वाहट आने की वजह से पाकिस्तानी एक्ट्रेस आयशा उमर को बताया गया था। मीडिया रिपोर्ट्स में दावा भी किया गया है कि शोएब मलिक और आयशा उमर के बीच अफेयर है और लोग आयशा पर शोएब और सानिया की शादी को तबाह करने का आरोप भी लगा रहे थे। लेकिन इस तरह के तमाम आरोपों के बीच अब एक्ट्रेस ने अपनी तरफ़ से सफ़ाई दी है। उन्होंने सानिया और शोएब से जुड़े मामले पर जवाब दिया है और आयशा और आयशा ने शोएब को अपना अच्छा दोस्त बताते हुए अफेयर की खबरों से साफ़ इनकार भी कर दिया है। आपको बता दें कि सानिया और शोएब के तलाक की खबरों के बीच आयशा को जमकर ट्रोल भी किया जा रहा था। नज़र डालते हैं अगली अपडेट पर। बिग बॉस ने हाल ही में अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर अपकमिंग एपिसोड का एक नया प्रोमो शेयर किया है और इस प्रोमो में बिग बॉस ने घर की रानी यानी कि निमृत कौर के कंधों पर एक नई ज़िम्मेदारी सौंपी है। उन्होंने निमृत कौर को एक टास्क दिया कि वो शो में कंटेस्टेंट के योगदान को देखते हुए उन्हें एक से लेकर नौ तक की रैंक देने के लिए उन्हें कहा गया था। और निमृत ने बिग बॉस द्वारा दिए गए इस टास्क में भी अपनी दोस्ती को ऊपर रखा और उन्होंने शिव को घर का नंबर वन सदस्य बताते हुए उन्हें पहले पहले रैंक पर खड़ा कर दिया।
निमृत ने शिव को फर्स्ट रैंक देने से जो है अंकित पूरी तरह से झल्ला गए और उन्होंने निमृत पर भड़कते हुए कहा कि निमृत यहाँ पर अपनी दोस्ती नहीं छोड़ रही है। निमृत के फैसले से टीना भी नाखुश नजर आई और उन्होंने निमृत द्वारा असाइन की गई रैंक को पीछे खड़े होकर साफ इनकार कर दिया। नजर डालते हैं अगली अपडेट पर। मंडे को अमर कौशिक के डायरेक्शन में बनी फिल्म ने वर्किंग डे के होने के बावजूद भी लगभग पाँच करोड़ का बिजनेस किया था, लेकिन ट्यूसडे को इस फिल्म पर वीक डे का काफी गहरा असर पड़ा है। अपने पांचवें दिन पर वरुण धवन और कृति सैनन की फिल्म भेड़िया लगभग तीन करोड़ का ही बिजनेस कर पाई है और हिंदी में इस फिल्म ने मंगलवार को जहां साढ़े तीन करोड़ तक की कमाई की, तो वहीं तमिल में ये फिल्म फुस रह गई। हालांकि तेलुगु में ये फिल्म कछुए की रफ्तार से आगे बढ़ रही है और अपने पांचवें दिन पर इस फिल्म ने तेलुगु में एक लाख की कमाई की है। इंडियन बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म अब तक टोटल पैंतीस करोड़ तक का कमाई ही कर पाई है और ये जो है कुछ खास नहीं मानी जा रही है। और आज के बुलेटिन में सिर्फ इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे ऐसे ही नई बड़ी अपडेट्स के साथ।